प्रश्शद्ध फिल्म निर्माता रवी टंडन का शुक्रवार को 85 वर्ष के उम्र में निधन हो गया कुछ दिर पहले उनका अंतमसंसकार किया गया रवीना को अपने पिता के अंतमसंसकार की वरस में निभाते हुए देखा गया और उनके साथ उनके भाई राजीव टंडन और पती अनेल थडानी भी थे अंतिम सांसकार के विडियो और तस्वीरों में रवीना को कंधा देती हुए भी देखा गया उन्हें अंतिम सरद्धांचली देते हुए रवीना बेहद इमोशनल नज़राई रवीना टंडन के पिता का निधन शुकरवार तड़के सुबह हुआ था रवीना टंडन के पिता के निधन के खबर सामने आने के बाद फिल्मेकर फराह खान और एक्ट्रिस रधमा पंडित रवीना से मिलने पहुँची रवी टंडन को फेफड़े में फाइब्रोसिस था उन्हें सांस लिने में दिक्कते हो रही थी जिसकी वज़े से उनका निधन हो गया रवीना ने अपने पिता के निधन पर शूक वैक्ट किया और उनके साथ अपनी कई तस्वीरों को साजा किया रवीना टंडन ने तस्वीरों के साथ लिखा आप हमेशा मेरे साथ चलोगे मैं हमेशा आपकी तरह रहूँगी मैं कभी जाने नहीं देती लव यू पापा रवीना ने इस काप्शन के साथ पिता के साथ वाली कई अंदेखी तस्वीरे शेयर की इनमें रवीना क्यों पिता के साथ हाथ पकड़े देखा जा सकता है जबकि एक तस्वीर में रवीना के बचपन की है वो अपने पिता के गूद में बैठी है रवी टंडन 1970 से 80 के दशक में भारतिय सिनेमा का एक जाना माना नाम थे वो एक निर्देशक, निर्माता और लेखक थे उन्होंने अन्होली, खेल-खेल, मजबूर, खुद्दार और जिन्दगी समेत कई फिल्मों का डारेक्शन किया था